आपके आईफोन में Battery Drain का प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, पंद्रह ऐसी सेटिंग्स बताऊंगा जो चेंज करने के बाद आपका Battery Drain काफ़ी हद तक कम भी हो जाएगा, एज वेल इतना महंगा जो आपके आईफोन खरीदा है वो आप पूरी तरीके से यूज़ भी कर पाओगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित। टेक्नोलॉजी की दुनिया में हर दिन और कुछ नया सीखना चाहते हो तो ये चैनल स्पेसिफिकली आपके लिए। तो सबसे पहले तो आपकी स्क्रीन जितनी ज़्यादा डार्क होगी उतनी कम आपकी Battery Drain होगी। अब रात को अंधेरे में जब भी आपके आईफोन का आप यूज़ कर रहे होते हैं तब यहाँ से आपके आप ब्राइटनेस को चेंज तो कर ही सकते हो, लेकिन इस ब्राइटनेस को ऑल द वे डाउन करने के बाद ये काफ़ी नहीं रहता है। तो आइए आपको एक सेटिंग बता देता हूँ जिससे इससे भी ज़्यादा ब्राइटनेस कम आप कर सकोगे। एंड उसके लिए हम आएंगे सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है एक्सेसिबिलिटी में। नेक्स्ट आपको क्लिक करना है display and text size, and यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा रिड्यूस व्हाइट पॉइंट, इसको आपको ऑन कर देना है। अब जैसे आप इसको राइट साइड ड्रैग करोगे उतनी ज़्यादा आपकी स्क्रीन डार्क होती जाएगी। तो आप ये डार्कनेस तो यूज़ कर ही सकते हो, प्लस यहाँ से आके आपकी ब्राइटनेस और भी कम कर सकते हो। तो रात को आपके आईफोन को यूज़ करने के लिए ये ब्राइटनेस इतनी भी कम नहीं होती है, इसलिए आपको रिड्यूस व्हाइट पॉइंट यूज़ कर लेना चाहिए। ऑफकोर्स हंड्रेड परसेंट कुछ ज़्यादा ही हो गया, लेकिन आइडियली मैं आपको रिकमेंड करूंगा सेवेंटी फाइव परसेंट पे आप ये रख सकते हो एंड उसके बाद जाके आप यहाँ से आके ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो। वैसे यहाँ पे सेटिंग्स में आके हर बार इसको अगर ऑन ऑफ नहीं करना है तो इसका आप शॉर्टकट भी एक क्रिएट कर सकते हो। एंड ये शॉर्टकट बहुत ही आसान है, एक स्टेप वापस आना है एंड यहाँ पे नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा एक्सेसिबिलिटी शॉर्टकट, एंड यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है रिड्यूस व्हाइट पॉइंट, इसको कंटिन्यू कर देंगे। एंड अब पावर बटन पे आप तीन बार जब टैप करोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो रिड्यूस व्हाइट पॉइंट आपका एक्टिवेट हो चुका है। अगेन एक और बार इसको ट्रिपल टैप करेंगे तो आप देख सकते हो ऑफ हो चुका है। तो टाइम बचाना है तो ये शॉर्टकट आपको जरूर एक्टिवेट कर लेना चाहिए। नेक्स्ट सेटिंग जो आपको चेंज कर लेनी है उसके लिए अगेन हम आएंगे सेटिंग्स में। यहाँ पे हम आएंगे डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में, एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलता है रेज टू वेक, जिसको आपको ऑफ कर लेना चाहिए। अब रेज टू वेक करता ही है कि जब भी अपने आईफोन को आप उठाते हो तो आपकी स्क्रीन लाइट हो जाती है। अब इस फंक्शन को यूज करने के लिए आपके सेंसर्स यहाँ पे यूज होते हैं, तो अगर ये सेंसर यूज होगा इसका मतलब ये है कि आपकी बैटरी भी यूज होगी। तो अगर आपको चाहिए कि आपकी बैटरी यूज नहीं होनी चाहिए, सेंसर भी यूज नहीं होना चाहिए, तो रेज टू वेक आपको ऑफ कर लेना चाहिए। अब अगर आप एक ऑलवेज ऑन डिस्प्ले वाला फोन यूज कर रहे हो, जैसे कि आईफोन 14 प्रो हो गया, प्रो मैक्स हो गया, तो इन दैट केस आपको सेटिंग्स में आना है एंड यहाँ पे आपको आना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस। उसके बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का। अब यहाँ पे मैं आपको ऐसा बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले आप कंप्लीटली ऑफ कर दीजिए, क्योंकि इतना महंगा आईफोन खरीदा है तो फिर फायदा ही क्या हुआ। रादर आप ये कर सकते हो कि यहाँ पे शो वॉलपेपर को ऑफ कर दीजिए, जिससे ऑलवेज ऑन डिस्प्ले जब भी आपका यूज होगा तब आपकी बैटरी ज्यादा ड्रेन नहीं होगी। अब नेक्स्ट जो सेटिंग है वो आइडियली मेरे को पसंद नहीं है, लेकिन अगर आपको Battery Drain से बचना है तो फिर आप ये वाले ऑप्शन को ऑन कर सकते हो, या फिर अगर आप ट्रैवल कर रहे हो तो इन दैट केस भी ये वाला ऑप्शन आप ऑन कर सकते हो। तो कौन से ऑप्शन की मैं बात कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ उन सब आईफोन्स के बारे में जिनमें आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो उसके लिए आपको आना है सेटिंग्स में, यहाँ पे आपको आना है एक्सेसिबिलिटी में, उसके बाद आपको क्लिक करना है मोशन एंड यहाँ पे आके आप लिमिट फ्रेम रेट को ऑन कर सकते हो। अब इसको ऑन करने से होगा ये कि आपका जो 120 हर्ट्ज वाला आईफोन है वो ड्रॉप हो जाएगा 60 हर्ट्ज पे। तो 60 हर्ट्ज पे अगर इसका रिफ्रेश रेट ड्रॉप हो जाएगा तो आपकी बैटरी ज़्यादा बचेगी। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, पर्सनली मैं ये वाला ऑप्शन इतना प्रेफर नहीं करता हूँ क्योंकि इतना महंगा आईफोन लिया है तो ऑफकोर्स 120 हर्ट्ज पे इसको हम यूज़ भी करना चाहेंगे। लेकिन अगर आपके लिए Battery Drain बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है तो फिर एक एक्स्ट्रा ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। नेक्स्ट सेटिंग के लिए हम आएंगे प्रिवेसी एंड सिक्योरिटी में एंड यहाँ पे हम आएंगे लोकेशन सर्विसेज में। अब यहाँ पे जो ऐप्स को अगर आपको लगता है कि लोकेशन की कोई जरूरत ही नहीं है, उन ऐप्स में आके यहाँ से आके आप नेवर कर सकते हो। एंड अगर बाय चांस कोई ऐप को आपको लोकेशन सर्विसेज का एक्सेस देना भी है तो वाइल यूजिंग द ऐप करने के बाद प्रिसाइज लोकेशन को यहाँ से आके आपको ऑफ कर लेना चाहिए, क्योंकि आपका आईफोन जो है वो उस प्रिसाइज लोकेशन को ढूंढता रहेगा। तो बेटर ये कि इसको आप ऑफ करके रखें, तो इससे आपकी बैटरी तो बचेगी, प्लस आपकी प्रिवेसी के लिए और भी ज्यादा सिक्योर ऑप्शन है ये। अब नेक्स्ट लोकेशन सर्विसेज में नीचे आपको ऑप्शन मिलता है सिस्टम सर्विसेज का। यहाँ पे कुछ ऐसे ऑप्शन है जिसको लोकेशन सर्विसेज की जरूरत ही नहीं है। अब जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो सिस्टम सर्विसेज ने मेरा लोकेशन हर बार एक्सेस किया है। जब भी मैं यहाँ पे कंट्रोल सेंटर में आऊंगा मैं देख पाऊंगा लोकेशन सर्विसेज यूज हो रहा है सिस्टम सर्विसेज से, जिसके वजह से ज्यादा से ज्यादा बैटरी यूज होती है। अब ये आपको अवॉइड करना है तो कुछ ऑप्शन आपको यहाँ पे आके ऑफ कर लेने चाहिए, जैसे कि एप्पल पे यहाँ से आके आप ऑफ कर सकते हो, कंपास कैलिब्रेशन भी आप ऑफ कर सकते हो, होम किट इंडिया में है ही नहीं तो इसको ऑन क्यों रखे, लोकेशन बेस्ड अलर्ट्स भी आप ऑफ कर सकते हो, लोकेशन बेस्ड सजेशंस को भी ऑफ कर सकते हो। यहाँ पे मोशन कैलिब्रेशन अगर आप यूज नहीं कर रहे हो तो इसको भी आपको ऑफ कर लेना चाहिए। तो बेसिकली जो ऑप्शन आप यूज नहीं कर रहे हो वो आप इंडिविजुअली यहाँ से आके ऑफ कर दीजिए। एंड नेक्स्ट आपको यहाँ पे नीचे आना है एंड आपको क्लिक करना है सिग्निफिकेंट लोकेशंस। अब ये ऑप्शन अगर आपका ऑन होगा तो आपका जो भी लोकेशन है वो कॉन्स्टेंटली आपका आईफोन ट्रैक करता रहेगा। तो इस ऑप्शन को अगर आप ऑफ कर देते हो तो आपकी बैटरी तो बचेगी बचेगी, एट द सेम टाइम आपकी रैम भी बच जाएगी। लेकिन एक चीज मैं आपको यहाँ पे बता दूं जो आपको कोई नहीं बताएगा, दैट इज अगर सिग्निफिकेंट लोकेशन को आप ऑफ कर दोगे तो ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग आपका ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे बैटरी में अगर आप देखोगे ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग फिलहाल ऑन है, तो ये ऑप्शन आपका वर्क नहीं करेगा अगर सिग्निफिकेंट लोकेशन आपका ऑफ होगा तो। तो अब सवाल ये उठता है कि क्या आपको सिग्निफिकेंट लोकेशन ऑफ करना चाहिए या फिर ऑप्टिमाइज बैटरी ट्रैकिंग को यूज करना बंद कर लेना चाहिए। तो अगर आप रात को आपके आईफोन को ओवरनाइट चार्ज नहीं करते हो एंड ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग अगर आप यूज नहीं कर रहे हो तो देन इन दैट केस आप सिग्निफिकेंट लोकेशंस को आप ऑफ कर सकते हो। लेकिन कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि क्या आपके लिए ऑप्टिमाइज बैटरी चार्जिंग ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर उसको आप नहीं यूज करके रादर सिग्निफिकेंट लोकेशंस को यहाँ से आके ऑफ कर दोगे। अब नेक्स्ट एक बहुत ही बेसिक चीज है जो आपको पीरियोडिकली करना चाहिए, दैट इज आपके आईफोन को रीस्टार्ट कर लेना चाहिए। तो वंस इन अ वाइल अगर आपके आईफोन को आप रीस्टार्ट करते हो, स्पेशली अगर आपने कोई सॉफ्टवेयर अपडेट किया आपके आईफोन में एंड उस सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के बाद आपके ऐप्स को भी अपडेट करने के बाद फिर आपके आईफोन को आपको एक बार रीस्टार्ट कर लेना चाहिए। तो इससे देखा गया कि ज़्यादातर जो बग्स होते हैं आपके आईफोन में वो सब क्लियर हो जाते हैं। नेक्स्ट सेटिंग के लिए हम आएंगे सेटिंग्स में एंड यहाँ पे हमको आना है साउंड्स एंड हैप्टिक्स में। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा कीबोर्ड फीडबैक, जो आप देख सकते हो साउंड मैंने ऑन करके रखा है लेकिन हैप्टिक को ऑफ करके रखा है। तो हैप्टिक फीडबैक कीबोर्ड पे ऐसे भी मेरे को पसंद नहीं है एंड हैप्टिक फीडबैक को ऑन रखने से आपकी बैटरी भी ज़्यादा ड्रेन होती है। तो आइडियली मैं रिकमेंड करूँगा इस ऑप्शन को आपको ऑफ कर लेना चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन के लिए एक स्टेप वापस आएंगे एंड यहाँ पे आपको सिस्टम हैप्टिक्स मिल रहा है, इस ऑप्शन को भी आपको ऑफ कर लेना चाहिए। तो जितने कम हैप्टिक्स यूज होंगे आपके आईफोन में उतनी ज़्यादा बैटरी को आप बचा पाओगे। अब नेक्स्ट जो सेटिंग है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद करके और कुछ करो या ना करो ये चीज़ आपको ज़रूर कर लेनी चाहिए। अरे सबसे पहले मैं आपको सेटिंग्स में ये दिखा देता हूँ बैटरी में आने के बाद कि यहाँ पे बैकग्राउंड में कुछ ऐप्स चल रहे हैं। अब सारे ऐप्स को मैंने बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश का ऑप्शन नहीं दिया है, इसलिए आपको ज़्यादा यहाँ पे एक्टिविटी नहीं दिख रही है। लेकिन फॉर एग्जांपल यहाँ पे व्हाट्सएप को मैंने ऑप्शन दे के रखा है, तो आपके केस में आपने बैकग्राउंड ऐप एक्टिविटी का ऑप्शन बहुत सारे ऐप्स को दे के रखा होगा एंड वो बैकग्राउंड में काम करते रहते हैं इवन if आप उसको यूज नहीं कर रहे हो। तो जिसका मतलब ये है कि बैकग्राउंड में जब वो काम कर रहे हो तो आपकी बैटरी भी यूज हो रही होती है। तो इसलिए आपको करना ही है कि यहाँ पे सेटिंग में सबसे पहले आपको आना है जनरल में। जनरल में नेक्स्ट आपको आना है बैकग्राउंड ऐप रिफ्रेश। अब जैसे कि मैंने आपको बताया मैंने सारे ऐप्स को यहाँ से ऑफ करके रखा है, आपको भी ये सेम चीज़ कर देनी है। दैट इज़ जो ऐप्स आपको चाहिए कि बैकग्राउंड में काम नहीं करने चाहिए वो यहाँ से आप इंडिविजुअली आके ऑफ कर सकते हो। स्पेशली जैसे आप देखते हो फेसबुक को मैंने ऑफ करके रखा है, फ्री फॉर्म मैं यूज़ ही नहीं करता, उसको क्यों ऑन रखे। गराज बैंड भी मैं यूज़ नहीं करता हूँ, इसको भी मैंने ऑफ करके रखा है। आप सिर्फ उन ऐप्स को यहाँ पे ऑन रख सकते हो जो आपको बैकग्राउंड में चालू रखने हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल व्हाट्सएप मेरे को ऑन रखना है क्योंकि मेरे को कोई भी मैसेज अगर आता है तो वो मेरे को नोटिफिकेशन आ जाना चाहिए, तो इसलिए व्हाट्सएप हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, ये सब बैकग्राउंड मेरे को ऑन रखना है तो उनको मैं ऑन कर सकता हूँ यहाँ से आके। अब अगर आप एक ओलेड स्क्रीन वाला फोन यूज़ करते हो तो हो सके तो आपको डार्क मोड ज़्यादा यूज़ करना चाहिए। ऑफकोर्स वैसे ये कूल भी लगता है। अब डार्क मोड जैसे आप एक्टिवेट करोगे तो जो भी ब्लैक पोर्शंस है उसको लाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती आपके आईफोन को, एंड सिंस उनको लाइट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है तो बैटरी भी कम यूज़ होती है आपके फ़ोन में। अब जब भी आप ऐप स्टोर को ब्राउज कर रहे होंगे, अगर वहाँ पे कोई भी वीडियो है तो आप देख सकते हो ऑटोमेटिकली ये वीडियो प्ले होना शुरू हो चुका है। तो ये ब्राउजिंग करते वक्त अगर आप चाहते हो कि ये वीडियोज़ ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होने चाहिए तो फिर आपको आना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आपको आना है एक्सेसिबिलिटी में एंड यहाँ पे आपको क्लिक करना है मोशन। यहाँ पे आके आपको ऑटो प्ले वीडियो प्रीव्यूज को ऑफ कर लेना चाहिए। उसके बाद अब आप जब ऐप स्टोर में आओगे तो ये वाला वीडियो ऑटोमेटिकली प्ले नहीं होगा।
जिसका मतलब ये है कि आपकी बैटरी भी ज़्यादा यूज़ नहीं होगी, एट द सेम टाइम आपकी डेटा भी ज़्यादा यूज़ नहीं होगी। अब अगर आपके आईफोन में बहुत सारे ऐप्स है या फिर हर ऐप में बहुत सारे नोटिफिकेशन आपको आते हैं, तो एक चीज़ आपको चेंज कर लेनी है एंड उसके लिए सेटिंग्स में हम आएंगे नोटिफिकेशन में। अब यहाँ पे सबसे पहले तो जो ऐप्स के नोटिफिकेशन आपको नहीं चाहिए वो यहाँ से आके आपको ऑफ कर लेने चाहिए। एंड अगर आपको चाहिए कोई पर्टिकुलर ऐप का नोटिफिकेशन आपको आना चाहिए लेकिन रेगुलरली आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, तो इमीडिएट डिलीवरी की जगह पे रादर आपको स्केड्यूल समरी सिलेक्ट कर लेना चाहिए। अब इसे होगा क्या, इसे एक ही चीज होगी, दैट इज जब भी कोई नोटिफिकेशन आपको आता है तो आपकी स्क्रीन ऑटोमेटिकली लाइट हो जाती है। एंड अगर उस नोटिफिकेशन को आप ऑफ कर देते हो या फिर स्केड्यूल समरी में ऐड कर देते हो तो जो स्केड्यूल समरी का टाइम आपने सेट किया रहेगा उसी टाइम के बीच में वो नोटिफिकेशन आपको मिलेंगे। कहने का मतलब आपके आईफोन की स्क्रीन को रिपीटेडली ऑन होने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आपने स्केड्यूल समरी या फिर अगर उस नोटिफिकेशन आपने ऑफ करके रखा होगा तो। अब लास्ट चीज जो आपको करनी है वो एक्चुअली एक सेटिंग तो नहीं है लेकिन बहुत ही काम की है आपके आईफोन के लिए, एंड वो है कि आपको एप्पल का ओरिजिनल चार्जर ही यूज करना चाहिए, एज वेल एज केबल जो है वो भी एप्पल की ओरिजिनल यूज करिए या फिर एम एफ आई सर्टिफाइड यूज करिए, क्योंकि इस चार्जर में एक बिल्ट इन टेक्नोलॉजी है जो आपके आईफोन को प्रोटेक्ट करके रखेगा। तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंड करूंगा नॉक ऑफ चार्जर्स कभी भी मत यूज करिए, ओरिजिनल चार्जर यूज करिए एंड केबल भी एप्पल या फिर एम एफ आई सर्टिफाइड यूज करिए। तो ये सेटिंग्स फॉलो करके अगर आपका Battery Drain का प्रॉब्लम थोड़ा भी सॉल्व हुआ है तो आपको सिर्फ इतना ही करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर सकते हो। पास में आपको जो बेल आइकन दिख रहा है उस पर भी क्लिक जरूर करिए। देखते रहिए ologyntech in hindi, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।